हमने पहले भी कथाओं में कहा हर महीने शिवरत्री आती है प्रते एक महीने शिवरत्री पढ़ती है और प्रते एक महीने की शिवरत्री पर अगर आप से बन सके आप दुनिया में आगर आपके पास में लोग कहें कि ये बहुत गरीब विप्ती है बहुत साधरन विप्ती है इसके पास धन नहीं है, वेभाव नहीं है, सत्ता नहीं है, इसके पास खुद का मकान नहीं है, इसके पास खुद की प्रॉपर्टी नहीं है, इसके पास खुद की दुकान नहीं है, दोसरे किया काम करता है, इसके पास कुछ भी नहीं है, हम उनसे कहेंगे, बारों महीने ज़न से देखना ये चरण जहां से जल नीचे गिरता है गनेजी का इस्थान कार्तिके जी का इस्थान ये हस्त कमल माता पारवती जी का हाथ हस्त कमल शिवलिंग भगवान शंकर का इस्थान उपर से जो एक एक बून जल शिवलिंग के उपर गिर रहा है शंकर भगवान की प ये पूरे शिवलिंग का वर्ण है, पांच जगा पर बेलपत्र, पांच स्थान पर बेलपत्र, बारो महिने की शिवरात्री, आप दूसरे के या काम उतर रहे, नहीं है नोकरी, नहीं है काम, दूसरे के मकान में रहे, खुद का मकान भी नहीं, खुद का प्लाट भी नहीं, बारों महीने शिवरात्री आती है, एक बेलपत्र अशोक सुन्दरी वाली जगा पर डंडी का मून नीचे की हो। दूसरी बेलपत्र माता पारवती जी के हस्त कमल पर ये तो पत्ती जो होती है, इस पत्ती के दो भाग शिवलिंग के बीच में हो। तीसरी बेलपत्र भगवान शंकर के शिवलिंग पत्र टंडी का भाग आपके विप्रित दिशा में हो। दो पाओं उपर उठा हुआ है, उस पाओं के पास में पाच भी बेलपत्र समर्पित करना, एक शिवरात्री से लेकर बारा शिवरात्री जो एक वर्ष तक कर लेता है, एक वर्ष अपनी कड़ी मेहनत के साथ में मेहनत बूरी करना, और ये पाच बेलपत्र, पाच बेलपत झाल